बचत योजनाओं की ब्यास दरों में काफी बड़ोत्री हुई है इन योजनाओं में टैक्स लाप मिलता है जिसके कारण ये निवेसकों के लिए निवेसका एक अच्छा विकल्प बन कर सामने आया है पोस्ट ऑफिस की छोटी बचत योजनाओं जिनके जरिये आप बड़ी बचत कर सकते हैं आज हम आपको इन योजनाओं के बारे में बताने जा रहे हैं सबसे पहले आपको हम प्रोविडेंट फंट योजना के बारे में बताने जा रहे हैं जिसमें टेक्स में छोट मिलेगी, साथ ही निवेस रासी के साथ पीफी एप डिपॉजिट पर भी आर्थिक प्याज पर भी कोई टेक्स नहीं लगेगा, पीफी एप के लिए प्यास दर हर तिमाही सरकार द्वारा निर्धरित की जाती है, वरसे 2023, 24 की पहली तिमाही के लिए पीफी एप की प्यास दर 7.1% है, दूसरी योजना नैशनल सेविंग मंतली इंकरम स्कीम डागर मासिक आई योजना के निवेसकों के लिए सरकार ने निवेस लिमेट बढ़ा दी है, अब इंडिविजियल खाताधारक 9 लाग रुपे तक निवेस कर सकेंगे, जोइन खाता के पास अधिक रिटन कमाने का मौका है, तीसरी योजना नैशनल सेविंग सार्टिपिकट इसमें एक जबरदस ओप्सन नैशनल सेविंग सार्टिपिकट्स का भी है, पोस्ट ओपिस में हो एकाउंट खुलवाया जा सकता है, सरकान ने एक अपरेल से सेविंग की ब्यास द चौती योजना सुकनिया सरमदी योजना है, पोस्ट ओपिस में या बेंक ब्रांच में जाकर आप अपनी दस साल से कम उम्रे की बच्ची के लिए सुकनिया सरमदी खाता खुलुआ सकते हैं, एक मादा पिता अपने सेर पर दो लड़कियों के नाम पर ही सुकनिया सरमदी खाता खुलने की अनुमती है, सुकनिया सरमदी योजना पर फिलाल आत्परतिशत सालाना के हिसाब से ब्याज मिलता है, पांचवी योजना है, महिला सम्मान सेविंग साडिफिकर्ट, महिला सम्मान सेविंग साडिफिकर्ट, योजना केंदर सरकार के द्वारा संचाली छो दिया जाएगा महिला समान बचत पत्र योजनाओं के तहर जो महिलाएं इन योजना में आवेदन करेंगी दोलाग की बचत पर वो 7.5 परतिशत 62 उन्हें प्राप्त होगा इससे महिलाएं अपनी जमापुंजी की बचत करके 22 सुने आत्मने भर बन सकती हैं महिला बचत समान पत्र योजना की जादा जानकारी देते हुए हलवानी के पोस्ट मास्तर दयाल राम सिंग ने जानकारी देते हुए क्या कुछ बताया आप भी सुनिए उत्राक्रिण के हल्दुवानी से लोकल 18 के लिए पोवन सिंग कोई